आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों भारत के अनसंग हीरो hemchandra vikramaditya. क्या गजब की कहानी है दोस्तों, रोंगटे खड़े हो जाते हैं इनकी कहानी सुन के। बताना चाहता हूं कि इनकी कहानी को ज्यादा याद नहीं किया जाता और मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि इनकी कहानी को मतलब बिल्कुल इग्नोर किया जाता है। अरे ये एक ऐसे राजा थे जिन्होंने भारत में हिंदू रूल को एस्टैब्लिश लगभग कर ही दिया था। बड़े ही बदकिस्मत, बैड लक था इनका, वरना अकबर नहीं आता, अकबर को खदेड़ देते। hemchandra vikramaditya हिंदुओं का राज होता सेंट्रल इंडिया और नॉर्दर्न इंडिया में। गजब के राजा थे दोस्तों। इनकी कास्ट बहुत बड़ी नहीं थी, उस समय कास्ट सिस्टम था, नीचे से उठे, कुछ भी नहीं था और सब कुछ हासिल किया अपने दिमाग, अपनी मेहनत की वजह से सबको हरा दिया। मुगलों की इतनी बड़ी सेना को इन्होंने धूल चटा दी थी। hemchandra vikramaditya उर्फ हेमू की आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों। बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी है, लेकिन उसके बावजूद इनका नाम आपको कहीं नहीं मिलेगा। एक आध जगह मिल गया तो मिल गया। Second battle of panipat से हम इनको याद रखते हैं, जो बहुत ही ज्यादा ये सही नहीं है। बॉलीवुड अकबर के ऊपर मूवी बनाता है, कोई दिक्कत नहीं है, मूवी बनाओ, अकबर एक अच्छा राजा था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन hemchandra vikramaditya को कोई भी ट्रिब्यूट नहीं देता है, ना ही बॉलीवुड ना ही पॉलिटिशियंस। तो ये थोड़ा सा देखना पड़ेगा, लेकिन गजब के राजा थे। हिंदू इतिहास में बहुत ही जबरदस्त, भारत इतिहास में बहुत ही गजब के राजा हुए हैं। तो आज हम hemchandra vikramaditya के बारे में बात करेंगे, बहुत कुछ है सीखने के लिए। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर चेक पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। StudyIQ के टैबलेट और पेन ड्राइव कोर्सेज हर एग्जाम्स के लिए आते हैं। आप इन नंबर्स पर कॉल करिए, वेबसाइट विजिट करिए, आपको बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। तो अगर हेमू की बात करें दोस्तों, तो सिंस, अ, ये कोई राजा महाराजा के तो बेटे थे नहीं, तो शुरुआती जीवन इनका कैसा था ये किसी को नहीं पता। इनका कब जन्म हुआ कोई हिस्टोरियन सर्टेन नहीं है, ठीक है। अब मैं हिस्टोरियंस को ही कोट करता हूं, किताब से ये सारी चीजें लेके आता हूं, तो ये कोई हिस्टोरियन को नहीं पता है कि इनका एक्चुअल में बर्थ डेट क्या थी या कब इनका जन्म हुआ था। इवन इनका नाम भी अलग-अलग लोग बताते हैं, कोई बताता है हेम राय, कोई बताता है हेमराज, कोई हेमचंद्र बताते हैं। अगर के के भारद्वाज या बहुत ही बड़े हिस्टोरियन आरसी मजुमदार की बात करें तो उनका कहना है कि यह बहुत ही गरीब परिवार में इनका जन्म हुआ था, ठीक है ना, और अलवर में रहते थे, सदर्न पार्ट ऑफ अलवर में। तो ये सारी चीजें हैं, लेकिन जब इनका उदय हुआ तो कोई भी रोक नहीं पाया। बड़े ही चालाकी से इन्होंने पहले तो शेरशाह सूरी के बेटे से हाथ मिलाया, और उसके बाद धीमे से आदिल शाह के चीफ मिनिस्टर हो गए और सब कुछ अपने नाम कर लिया। बड़े ही स्किल्ड एडमिनिस्ट्रेटर थे, सब कुछ पता था इनको। वैसे बहुत ही इंटेलिजेंट थे, ऐसा बोला जाता कि इनको संस्कृत, हिंदी, पर्शियन, अरेबिक और मैथ्स, एरिथमेटिक का भी ज्ञान था। कुश्ती लड़ने का बहुत शौक था, हॉर्स राइडिंग का बहुत शौक था, गजब के घुड़सवार थे। जब ये घोड़े पे बैठते थे तो देखने लायक होता था, बहुत ही जबरदस्त। और भैया इनका जो हाथी था हवाई, वो तो वर्ल्ड फेमस था उस समय। तो ये चीज है। लेकिन 1530 आया। अब देखिए दोस्तों, बाबर ने भारत को इन्वेड कर दिया था। इस्लामिक इन्वेजन इन इंडिया, इस पे मेरी एक पूरी सीरीज है और ये उसका ही पार्ट है, तो आप जरूर देखिएगा दोस्तों। इससे पहले मैंने शेरशाह, मतलब हमने हुमायूं तक की बात की थी, फिर मैंने शेरशाह सूरी की बायोग्राफी की थी और अब मैं हेमू की बात कर रहा हूं। तो ये पूरा इतिहास है। मैं, मैं, मैं 1150 से मोहम्मद ऑफ गजनी से हमने बात की थी, 1150 से लेकर अभी तक हम 1556 तक का इतिहास कवर कर चुके हैं। टोटल 28 लेक्चर्स हैं, आपको मेडिवियल हिस्ट्री पूरी पता चल जाएगी, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर देखिएगा दोस्तों ये लेक्चर सीरीज। तो हमने देखा था कि बाबर ने भारत को इन्वेड कर दिया। बाबर इससे पहले 6 बार कोशिश कर चुका था। बाबर ने भारत को इन्वेड किया, उसके बाद बोला कि हम तो यहाँ पे रूल करेंगे, भारत बहुत ही बढ़िया देश है, भारत से सब कुछ होता है, व्यापार होता है, तो भारत को तो हम छीन के रहेंगे। उसके बाद लगातार उसने 3 युद्ध लड़े, फिर 1529 के बाद मुगल रूल स्टैब्लिश हो गया, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे 1530 में जब बाबर का देहांत हुआ, फिर हुमायूं आया। हुमायूं एक ऐसा राजा था, एक बहुत बड़ा लीडर नहीं था, ये बहुत बड़ा आ, कहते हैं ना एडमिनिस्ट्रेटर नहीं था वो, ठीक है, या कोई ऐसा नहीं था कि जिसके पास बहुत बड़े बड़े मिलिट्री स्किल्स हो। एक तो उसका दिल बहुत अच्छा था, ठीक है, अच्छी बात है, इंसान को इमोशनल होना चाहिए, लेकिन हद से ज्यादा इमोशनल इंसान को फिर बेवकूफ बना देता है, ठीक है। इतना आप समझिए कि बेवकूफ मत बनिए, इमोशनल होइए, कोई दिक्कत नहीं, इमोशनल जरूर रहिए, भावुक होइए, भावनाओं में बहिए, लेकिन बेवकूफ मत बनिए। तो यहां पे हुमायूं इस चीज को कंट्रोल नहीं कर पाता था और हुमायूं फिर उसका भी, उसकी किस्मत बड़ी खराब थी, 10 साल तक ही टिका। उसके बाद शेरशाह सूरी आ गया, 2 बैटल लड़ी, battle of Kannauj, battle of Chausa, मतलब Khanwa, sorry battle of Kannauj और बैटल ऑफ चौसा 1539 1540 में। उसके बाद हम देखते हैं कि शेरशाह सूरी का रूल स्टैब्लिश हो गया, हुमायूं को भगा दिया। अब शेरशाह सूरी, ये जो सूरी एम्पायर था, देखिए इससे पहले लोधी कौन थे? अफगान्स, ठीक है, ये अफगानी थे, अफगानों का रूल स्टैब्लिश हुआ था। मैंने आपको बताया था जब मैं लोधी एम्पायर की, मतलब जब मैं लोधी एम्पायर को रिव्यू कर रहा था और लोधी जितने भी राजा आए थे उनकी बायोग्राफी, बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी और इब्राहिम लोधी की बायोग्राफी रिव्यू की थी, अवेलेबल है, आप देख लीजिएगा। मैंने उसमें आपको बताया था कि लोधी इससे पहले टर्क्स थे भारत में, ठीक है, जितने भी थे वो सब टर्क्स थे। Lodi were the first Afghan to rule in India.
तो लोधीस की जो ये जो किंगडम होता था, ये ऐसा नहीं था कि एक राजा, जैसे हमने इससे पहले देखा था कि एक राजा है वो सब पे रूल कर रहा है, ऐसा नहीं था। यहां पे राजा जो है वो अफगान्स का रिप्रेजेंटेटिव था, ठीक है ना। ये पूरी ट्राइब्स थी, अफगान्स अलग-अलग ट्राइब्स थी और उनका रिप्रेजेंटेटिव सुल्तान होता था। तो यहां पे हम देखते हैं कि जो मेन लीडर है वो सिर्फ और सिर्फ अफगान्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, वक्त आने पर अफगान्स उसको हटा देंगे। तो यहां पे जब बाबर ने सबको जीता तो अफगानियों ने बहुत जगह अफगानियों ने आजादी घोषित कर दी, लेकिन बाबर ने एक एक करके सबको अपने कब्जे में लेना शुरू किया। उसके बाद शेरशाह सूरी भी अफगान, तो यहां पे जब सूर, सूर एम्पायर का उदय होता है तो वापस अफगान जो है वो पावर में आ गए। जब बाबर आया तो अफगान्स ने बहुत कोशिश की थी, महमूद लोदी के अंडर उसने कई बैटल लड़ी, ठीक है, अफगानियों ने, लेकिन फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ था। पहले बाबर ने हराया, फिर हुमायूं ने हराया, लेकिन शेर शाह सूरी ने फाइनली बैटल्स में हराया और हुमायूं को खदेड़ने में कामयाब हो गया और वापस में भारत, वापस, भारत में अफगानिस्तान, अफगानियों का रूल हो गया, ठीक है। तो यहां पे 15 साल तक ये अफगानियों का रूल चला, ठीक है, 1540 से लेकर 1555, 1540 से लेकर 1545 तक शेर शाह सूरी आया। शेर शाह सूरी के बाद उसका बेटा इस्माइल शाह आया, यहीं से ही इस्लाम शाह आया, सॉरी, यहीं से ही कहानी जो है वो शुरू होती है। कैसे शुरू होती है? यहां पे इस्लाम शाह के साथ दोस्ती कर ली हेमू ने। हेमू को पता था कि अगर मुझे करियर में बहुत ऊपर जाना है तो एक पावरफुल इंसान का साथ मुझे चाहिए, इस्लाम शाह से ज्यादा कोई ताकतवर हो नहीं सकता। तो इस्लाम शाह के साथ आया। सबसे पहले तो इस्लाम शाह बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ हेमू की दोस्ती से। इस्लाम शाह ने उसको शाहाने बाजार बनाया, superintendent of the market, market का लीडर बनाया। मार्केट को देखते थे भैया हेमू। उसके बाद दरोगाए चौकी बनाया, चीफ ऑफ इंटेलिजेंस बनाया, ठीक है। खुफिया विभाग होता था भैया, गुप्तचर छोड़ देते थे यहाँ पे जितने भी राजा थे कि हमारे खिलाफ कोई प्लानिंग प्लॉटिंग तो नहीं कर रहा है ना। अलाउद्दीन खिलजी ने पूरे स्पाई सिस्टम को ऑर्गेनाइज किया था। मैंने अलाउद्दीन खिलजी की एक घंटे का सेशन है, जरूर देखिएगा, बहुत कुछ आपको पता चलेगा। तो यहां पे हम देखते हैं बहुत सारी चीजें हुई। फिर इस्लाम शाह ने अपनी कैपिटल दिल्ली से ग्वालियर भी शिफ्ट कर ली, ठीक है ना। लेकिन इस्लाम शाह इतना एफिशिएंट रूलर था ही नहीं। शेर शाह सूरी के बाद जितने भी रूलर आए हैं वो इतने कोई खास एफिशिएंट नहीं थे, और हम देखते हैं इसी का फायदा हेमू ने उठाया। और जैसे ही इस्लाम शाह 1553 में उसका देहांत होता है, 12 साल का फिरोज खान उसका 12 साल का बेटा फिरोज खान गद्दी पे आता है, लेकिन फिरोज खान को आदिल शाह सूरी मार देता है, उनके जो चचा जान है। तो यहां पे आदिल शाह सूरी आ जाता है पंद्रह में, और हेमू, क्योंकि हेमू उस समय बहुत ताकतवर हो गया था। हेमू की सबसे बढ़िया बात क्या थी कि जितने भी मिलिट्री, जो भी सोल्जर्स थे, जो भी सिपाही थे, उनको ये अपने कॉन्फिडेंस में ले लेता था, ठीक है ना। ये बहुत बढ़िया बात थी। वो बहुत अच्छे से हेमू सबको कब्जे में कर लेता था। अगर युद्ध, इससे पहले हेमू ने 22 युद्ध लड़े थे। देखिए यहां पे हम देखते हैं कि इस जो सूरी किंगडम था, जैसे ही शेर शाह सूरी गया तो चार पार्ट में सूरी किंगडम जो है वो डिवाइड हो गया था। सबसे पहले तो पंजाब, ठीक है, उसके बाद दिल्ली आगरा, उसके बाद बंगाल, और उस मतलब दिल्ली और उसके बाद बंगाल आगरा, मतलब पंजाब दिल्ली बंगाल आगरा। तो ये चार सूरी किंगडम जो है वो चार में डिवाइड हो गया था, ठीक है। पंजाब की बात करें तो सिकंदर सूरी इसको रूल कर रहा था, दिल्ली की बात करें तो इस्माइल सूरी, बंगाल की बात करें तो मोहम्मद मोहम्मद सूरी, ठीक है, आगरा में भी ऐसे ही। तो हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो किंगडम था वो चार में डिवाइड हो गया था। अब यहां पे आदिल शाह आगरा को तो रूल कर रहा था, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन किंगडम तो डिवाइड हो गया, तो युद्ध होते थे। तो जो भी युद्ध होते थे हेमू जाता था और हेमू युद्ध को जीत के आता। इससे पहले 22 second battle of panipat से पहले 22 युद्ध लड़े थे हेमू ने और एक भी नहीं हारा था, इतना ज्यादा एफिशिएंट था। तो यहां पे नोबेल्स भी इससे डरते थे, नोबेल्स का रूल बहुत ज्यादा अहम होता था, अफगानी भी इससे डरते थे और सेना इसके साथ थी। सबसे बड़ी बात, जिसके साथ सेना होगी वही विजय रहेगा। तो यहां पे हम देखते हैं कि इस्लाम इस, इस्लाम शाह तो इसको बिल्कुल खो नहीं सकता था। उसके बाद जब आदिल शाह पंद्रह सौ तिरपन के बाद गद्दी पे आया, वो भी नहीं इसको खो सकता था। तो भैया यहां पे हेमू को बुलाया और आदिल शाह खाली एक नाम का राजा था, ऐसा उस समय बहुत होता था, राजा खाली नाम का होता था लेकिन राजपाट कोई और देखता था। राजपाट कौन देखने लगा? Chief minister of Adil Shah, जो कि कौन था? हेमू। तो हेमू सब कुछ देखने लगा, हेमू राजा बन के रूल करने लगा। ऑफिशियली वो राजा नहीं था, लेकिन आदिल शाह कुछ भी नहीं कर पाया और इसको इतना कोई फर्क भी नहीं पड़ता था। आदिल शाह बहुत ही अय्याश राजा था, फर्क नहीं, वो बैठा हुआ है मजे कर रहा है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता था जनता जिए या मरे, बट हेमू को फर्क पड़ता था। यहां पे उसके बाद बहुत ही अच्छा मौका था। इसी दौरान दोस्तों जब यहां पे इस्लाम शाह की मौत हुई, उसके बाद अफगान ने जितने भी अफगान किंगडम्स थे, ठीक है, उन्होंने अपने आप को आजाद घोषित कर लिया। टैक्सेस जो यहाँ पे जो टैक्सेस पे करते थे सेंटर को, वो उन्होंने बिल्कुल रिफ्यूज कर दिया। बोला कि हम आदिल शाह को अब आज से कोई टैक्सेस नहीं पे करेंगे और हम अपने आप को आजाद घोषित करते हैं, ठीक है। तो मूड खराब हुआ, आदिल शाह ने बंगाल को कैप्चर किया, इधर सिकंदर शाह ने दिल्ली और आगरा को कैप्चर कर लिया, और इधर हुमायूं आ गया। मुगलों की भी तो सेना है ना भैया। पंद्रह साल बाद हुमायूं आया, हुमायूं बाहर से पूरा सपोर्ट लेके आया था, बैरम खां इसको सपोर्ट कर रहा था, सिकंदर शाह को हरा दिया और हुमायूं के पास दिल्ली आगरा आ गया।
तो मुगलों का दोबारा कब्जा हो गया दिल्ली और आगरा में। अब हेमू यहां पे पूरा अपना लीडर है। हेमू को पता है कि अगर मुझे इनको हराना है, अगर हिंदुस्तान का राजा बनना है, दोबारा हिंदू किंगडम चाहिए, तो सबसे पहले तो मुगलों को हराना पड़ेगा। तो यहां पे दो बैटल लड़ी गई थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट बैटल्स। सबसे पहले तो बैटल ऑफ तुगलकाबाद, जिसको बैटल ऑफ दिल्ली भी बोला जाता है, और उसके बाद सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, जिसने सब कुछ बदल के रख दिया था। तो यहां पे हम देखते हैं कि जैसे ही हेमू को पता चला कि मुगलों का तो कब्जा हो गया है, मुगल्स ने दिल्ली और आगरा पे कब्जा कर लिया है, तो 23 जुलाई 1555 में तुरंत ही, सॉरी ये तो खैर 23 जुलाई 1555 में तो, तो हुमायूं ने आदिल शाह के जो मतलब सिकंदर शाह जो था, दामाद था जो आदिल शाह का, उसको हराया था। लेकिन जब हेमू को पता चला तब उसका मूड खराब हो गया। अब इसी दौरान दोस्तों जनवरी 1556 में हुमायूं की मृत्यु हो जाती है। अब उसके बाद हेमू की बल्ले बल्ले, उन्होंने बोला कि अब तो मैं बिल्कुल हरा दूंगा। उसके बाद फिर बैटल ऑफ तुगलकाबाद लड़ी गई। यहां पे बहुत बड़ी आर्मी थी हेमू की, और काफी जो अफगानी भी थी वो भी इसके साथ हो गए। हेमू ने सबको लपेटे में ले लिया, बोला कि आओ लड़ते हैं, जीतेंगे, साथ में रूल करेंगे। प्लान्स तो कुछ और थे। जब ये तरदी बेग खान को पता चला, जो कि दिल्ली में गवर्नर था अकबर का, उसके हाथ पांव फूल गए। उसने बोला भैया रीइंफोर्समेंट भेजो, वरना भगा भगा के हम सब मारे जाएंगे, कुछ भी नहीं कर सकते। इधर अपनी पचास हजार से ज्यादा सेना लेके दिल्ली पे अटैक कर दिया, जिसको बैटल ऑफ दिल्ली या फिर बैटल ऑफ तुगलकाबाद भी बोला जाता है। और पूरी तरीके से यहां पे जो अकबर की सेना थी, मुगलों की सेना थी, उसको खदेड़ दिया। और फाइनली दिल्ली हेमू के कब्जे में आ गया। दिल्ली सेंटर था, दिल्ली आगरा सेंटर थे भैया, है ना, दिल्ली आगरा से ही तो रूल होता था। तो ये सेंटर थे और इन्हीं दोनों को हेमू ने अपने कंट्रोल में ले, ले लिया। पहले आगरा को जीता, फिर दिल्ली को जीता। तुगलकाबाद में ये युद्ध हुआ, तरदी बेग खान की फोर्सेस को सबको हरा दिया, भगा भगा के मारा, भागे ये सब दोबारा अकबर के पास। और उसके बाद 7 अक्टूबर 1556 में फाइनली इसने अपने आप को राजा घोषित किया, विक्रमादित्य टाइटल लिया। क्या बात है। अब तो वैसे एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स है, ठीक है भैया। कौन से आर्टिकल में, चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए, कानून के, भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के कौन से आर्टिकल में एबॉलिशन ऑफ टाइटल्स है, फंडामेंटल राइट्स है ये। आपको बताना चाहता हूं कि अभी कोई भी टाइटल नहीं ले सकता है, जैसे विक्रमादित्य हो गए या रावल हो गया, ऐसे कोई बड़े बड़े टाइटल जो है, जहां पना हो गया, वो नहीं ले सकता है, अभी संविधान इसको इजाजत नहीं देता है। लेकिन पहले ये सारे टाइटल्स लिए जाते थे। विक्रमादित्य ने भैया ये भी हेमू ने ये टाइटल लिया विक्रमादित्य, इसीलिए इसको हेमचंद्र विक्रमादित्य बोला जाता है। इससे पहले बहुत सारे राजाओं ने विक्रमादित्य का टाइटल लिया था, मैंने बहुत सारी बायोग्राफीज कवर की हैं। यहाँ पे हेमू ने भी अब हिंदुओं की लेगेसी को दोबारा रिवाइव करने के लिए, हिंदुओं के कल्चर को दोबारा रिवाइव करने के लिए विक्रमादित्य का टाइटल लिया। अब बहुत सारी अलग-अलग स्टोरीज हैं इसके कोरोनेशन पे, ज्यादा कुछ नहीं बोला, उसने टाइटल लिया, एक छोटा सा सेलिब्रेशन हुआ, लेकिन अभी खतरा टला नहीं था क्योंकि मुगल्स दिल्ली में हारे थे, अभी भारत छोड़ के नहीं गए थे। जिस तरीके से हुमायूं भागा था, हेमू चाहता था वंस एंड फॉर ऑल इसका, इस, इन सबका मैटर सेटल कर दिया जाए। मुगल्स की सेना इतनी बड़ी नहीं थी, लेकिन हेमू की सेना बहुत बड़ी थी, पचास हजार से ज्यादा की सेना थी हेमू के पास। साथ ही साथ हजार वॉर एलिफेंट्स थे और बहुत सारे घुड़सवार थे, बहुत सारे घोड़े थे। और finally second battle of Panipat लड़ी गई 1556। इस पे मेरा एक पूरा सेपरेट लेक्चर है दोस्तों, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत पे आप जरूर देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत लड़ी थी किसके बीच? हेमू और अकबर के बीच। अकबर की जगह यहाँ पे बैरम खान लड़ रहा था। हम यहाँ पे देखते हैं कि जैसे ही ये खबर मिली अकबर को, क्योंकि अकबर उस समय 14 साल का था, अकबर को जैसे ही ये खबर मिली कि भैया तुगलकाबाद तो हम हार गए हैं, दिल्ली हार गए हैं, अब आप कुछ करिए, तो अकबर ने बोला चलो ठीक है लड़ाई करते हैं। 5 नवंबर 1556 में फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत हुआ था, सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत भी वही हुआ था। पानीपत में बहुत सारे युद्ध हुए हैं, 3 पानीपत में हुए। अब आप बोलेंगे पानीपत में क्यों हुए हैं? देखिए दोस्तों एक चीज आप समझिए, यहां पे जो भी इन्वेजन होते थे, ठीक है, यहां पे जो भी, यहां पे भारत पे अटैक होता था और भारत को अगर दिल्ली की तरफ आना होता था तो वो सब पानीपत के रास्ते होके आते थे, ठीक है, हरियाणा के रास्ते, जो प्रेजेंट डे हरियाणा है वहां के रास्ते होके आते थे। दिल्ली हरियाणा से तो होके आएंगे ना, तो इसीलिए पानीपत सबसे सूटेबल जगह थी, ठीक है, वहां वही रास्ता था यहां से आने के लिए, ठीक है। तो पानीपत में युद्ध हुए भैया तीन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, और भी युद्ध हुए हैं वैसे, लेकिन तीन सबसे इंपॉर्टेंट युद्ध हुए हैं पानीपत में। तो हम यहां पे देखते हैं कि सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत लड़ी गई और हेमू वर्सेस मुगल आर्मी, सामने था अकबर, अकबर छोटा था, बैरम खान बड़ा था। हेमू की जो आर्मी थी वो दुगनी, वो हालत खराब यहां पे मुगलों की कर दी, बुरी तरीके से मुगलों का सफाया करना शुरू किया, एक एक जनरल को मारना शुरू किया। बहुत एडवांटेज पोजीशन में मुगल्स को पता था कि हम ज्यादा देर टिक ही नहीं पाएंगे, और यहां पे हेमू अपने विशाल हाथी हवाई पे एकदम चढ़े हुए थे और उसके बाद राजाओं की तरह एकदम युद्ध कर रहे थे, वीर की तरह युद्ध कर रहे थे, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, जीतने ही वाले थे हेमू। लेकिन उसके बाद एक बहुत बड़ा, मतलब ये क्या कहूं, बदकिस्मती कह लीजिए या कोइंसिडेंस कह लीजिए, जो भी कहिए, बैड लक था हेमू का कि एक तीर जो है वो उनकी आंख में आके लग गया।
अब ये किसने तीर मारा, क्या हुआ, लेकिन तीर जो है वो एकदम सटीक निशाने पे हेमू की आंख में आके लगा और उसके बाद हेमू जो है वो गिर गए हाथी से, बुरी तरीके से खून बह रहा था। जैसे ही अपने राजा को गिरते देखा, बैटल का जो नतीजा था, युद्ध का जो नतीजा था वो बिल्कुल बदल गया, पलट गई युद्ध। राजा को जैसे ही मरते देख लेते हैं तो युद्ध बदल जाता है। तो यहां पे अपने लीडर को जब खो दिया तो यहां पे आर्मी ने अपने हथियार डाल दिए और उसके बाद फिर मुगलों ने रिटेलिएट किया और यहां पे हेमू की सेना को हरा दिया। बहुत बड़ी हार थी हेमू की, जीत ही रहे थे जरा सी, 90-80% तो बैटल जीत ही गए थे, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि बदकिस्मती का साथ बहुत लोगों के साथ रहा है और ये हेमू के साथ भी हुआ। रूल एस्टैब्लिश नहीं हो पाया, ठीक है, हो जाता, नहीं हो पाया। एक महीने तक वो जरूर राजा बने थे, ठीक है, अक्टूबर से लेकर नवंबर तक, लेकिन उसके बाद अकबर को ही इसका श्रेय जाएगा, मतलब क्योंकि अकबर के ही अंडर, हालांकि बैरम खान लड़ रहा था, लेकिन जो मुगल्स की सेना थी वो बाद में भारी पड़ गई हेमू पे। उसके बाद जब मुगलों ने हराया हेमू की सेना को, सारे जितने भी सोल्जर्स थे, जितने भी ज्यादातर के सर काट दिए गए थे और एक मीनार बना दी थी, ये मुगल्स की सेना करती थी। उसके बाद यहाँ पे हेमू को लाया गया अकबर के सामने, अकबर से बोला कि इसका सर काटो, बैरम खान ने बोला, तो यहाँ पे अकबर ने मना कर दिया था और यहाँ पे ये बोला था। अब इसके बहुत सारे वर्जन्स हैं, लेकिन जो सबसे एक्सेप्टेड वर्जन है उसमें यही था कि यहाँ पे मारने से मना कर दिया था अकबर ने और बोला था कि मैं किसी भी मरते हुए इंसान को नहीं मारूंगा। सबसे एक्सेप्टेड वर्जन ये है। वैसे बहुत सारे वर्जन है कि अकबर डर गया था, उसने नहीं मारा, या उसने मारा तो पूरी तरीके से गला नहीं कटा था, लेकिन जो सबसे एक्सेप्टेड है कि यहाँ पे अकबर ने मारने से मना कर दिया और बोला कि मैं मरते हुए इंसान को नहीं मारूंगा, तो बैरम खान ने फिर उसका सर कलम किया। उसके बाद अब यह भी कहानी है कि ऐसा कहा जाता है कि उसके बाद जो हेमू की फैमिली थी, हेमू के परिवार थे, हेमू के पिताजी थे, हेमू के पिताजी के पास गए भैया यहाँ पे मुगल्स और उनसे बोला कि आप इस्लाम में कन्वर्ट हो जाओ। हेमू के पिता ने मना कर दिया तो हेमू के पिता को भी मार दिया। उसके बाद इनकी वाइफ किसी तरह बचने में कामयाब हो गई, वो भागी बच के। लेकिन आफ्टर मैथ ये हुआ कि अकबर जहांपना बन गया, मुगल रूल दोबारा स्टैब्लिश हो गया 1556 में, और उसके बाद फिर लगातार ये रूल चलता रहा 1707 तक। वैसे तो 1857 तक चलता रहा, लेकिन 1707 तक ये चलता रहा। उसके बाद से मुगलों का डिक्लाइन शुरू हो गया, ठीक है। तो ये कहानी थी वीर हेमू की। आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, इसको जरूर शेयर करिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.